साथियों जय महाकाल। साथियों यह वृत्ताकार हथेली, हथेली का रंग सुंदर है, चमकदार हथेली है और साफ सुथरा दिखाई दे रही है। इसके साथ हथेली का रंग भी सुंदर दिखाई दे रहा है। लेकिन हथेली के माध्यम से इनके जीवन में धन की स्थिति तथा जीवन में कारोबार कार्य की स्थिति वह कितना कामयाब होंगे जीवन काल में, इसके बारे में जानते हैं। साथ ही यह भी जानेंगे कि इस जातक का स्वभाव कैसा है और इनका वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा और इसके साथ कितना कामयाब होंगे व शत्रुओं की क्या स्थिति रहेगी जीवन काल में। ध्यान से देखना वीडियो और अंत तक देखना। इसके साथ ही कुछ हम अहम बातों के बारे में बात करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं। साथियों किसी की हथेली देखने से पहले उसके अंगूठे को देखना सर्वप्रथम आवश्यक है, सबसे ज़्यादा जरूरी होता है। इनके इनका जो अंगूठा इस तरह का दिखाई दे रहा है, जो एकदम सीधा अंगूठा है। अंगूठा जब कभी एकदम सीधा हो जाता है तो यह व्यक्ति के स्वभाव को थोड़ा सा एक ऐसा दिखाता है कि यह हर परिस्थिति में खुद को डाल पाने में असमर्थ है, या यानी या जो जो भी परिस्थिति सामने आती है उसके अनुसार या खुद को नहीं ढाल पाते हैं या स्वतः के माहौल में रहना चाहते हैं, दूसरों के अधीन नहीं रहना चाहते। इनकी जो अधीनता है यानी या जो स्वभाव है या दूसरे के अधीन में थोड़ा सा परेशानी, अनकंफर्टेबल महसूस करते हैं, इन्हें परेशानी होती है, हर माहौल में नहीं ढाल पाते हैं और या थोड़ा सा क्रोधी स्वभाव के भी हो सकते हैं, जिद्दी स्वभाव के हो सकते हैं। इनके स्वभाव को दिखाता है कि इनके अंदर झुकने का स्वभाव नहीं, अहंकार की भावना भी उत्पन्न कर सकता है, थोड़ी सी परेशानी दे सकता है जीवन काल में। इसके साथ अंगूठे का जो है प्रथम पर्व है यह काफ़ी नुकीला और लंबा नज़र आ रहा है, यह काफ़ी अच्छा है यानी बहुत उत्तम है। यह जो पर्व होता है यह हमारी यह इच्छा शक्ति का पर्व माना जाता है, महत्वाकांक्षाओं का पर्व माना जाता है। दिखाता है कि इसके अंदर बहुत महत्व, यानी इस अंगूठे से देखा जाता है कि इनके अंदर महत्वाकांक्षाएं बहुत उत्तम रहने वाली हैं, बहुत ही अधिक महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं और जीवन की कल्पनाएं करने वाले, महत्वाकांक्षाएं रखने वाले तथा इनकी जो सोच होती है वह काफ़ी आगे तक का पाने की होती है। बहुत सी चीज़ें जीवन काल में पाना चाहते हैं और काफ़ी कामयाबी सोचते हैं, कामयाब होना चाहते हैं। इसके साथ ही प्रथम पर्व के साथ इनके यह जो दूसरा पर्व होता है इसे तर्क शक्ति का क्षेत्र मानते हैं। तर्क शक्ति भी मजबूत दिखाई दे रही है, यानी अपनी बातों को आसानी से किसी के सामने रख सकते हैं, वाद विवाद कर सकते हैं। यानी वाद विवाद का मतलब यहाँ पर है कि किसी से भी या बहस करने में, अपनी जवाबदेही देने में कभी पीछे नहीं हटने वाले, मजबूत जवाब दे सकते हैं। लेकिन यह अगर यह अगर यह वकालत के क्षेत्र में जाते हैं या ऐसे क्षेत्र में जाते हैं जहाँ बोलने से अधिक कार्य होगा तो इनकी यहाँ पर थोड़ी सी एक कमजोरी नज़र आ रही है। यह दिखाई दे रही है कि यह जो अंगु जो सबसे छोटी उंगली है यह सूर्य की प्रथम पर्व की यानी जो अनामिका उंगली होती है इसके प्रथम पर्व से थोड़ा सा छोटी रह गई है। इस तरह की उंगली यह दर्शाती है कि इनके अंदर जो बोलने की शक्ति होगी और क्षमता होगी, बोलने की, बातचीत करने की, बात को सामने रखने की, वह थोड़ी सी कम हो सकती है। अच्छे वक्ता की बात करें तो इनके अंदर वक्ता के भाव थोड़े से कम नज़र आ रहे हैं, लेकिन तार्किकता की बात करें, तर्क शक्ति मजबूत है इनके अंदर। यह कई बार वाद विवाद भी कर सकते हैं यानी बहस कर सकते हैं और थोड़ा सा अपने बातों से सावधान रहना चाहिए, किसी के दिल दुखाने से सावधान रहना चाहिए, नहीं तो इनके मतभेद भी हो सकते हैं।
इसके साथ इनका जो शुक्र का यह क्षेत्र नजर आ रहा है, शुक्र का क्षेत्र सुंदर है और अच्छा दिखाई दे रहा है, लेकिन इस पर इस तरह की दूषित रेखाएं भी नजर आ रही जो शुक्र पर्वत को थोड़ा सा दूषित कर रही, कमजोर कर रही। या कामेच्छा, वैवाहिक सुख आदि शुक्र पर्वत से ही देखा जाता है। यह दिखाता है कि जो वैवाहिक जीवन होगा वो साधारण रहने वाला और वैसे तो उत्तम रहेगा जिस तरह का पर्वत है, लेकिन थोड़ी सी चिंताएँ भी रह सकती हैं, थोड़ा सा तनाव भी रह सकता है बीच बीच में, शुरुआती दौर में या बारह पंद्रह वर्ष तक थोड़ा सा परेशानी देता है। लेकिन अब निम्न मंगल की बात करें, यह जो क्षेत्र होता है इसे निम्न मंगल का क्षेत्र कहते हैं। यह हमारे शत्रुओं का क्षेत्र होता है, जीवन की घटनाओं यानी जो जीवन में वाद विवाद होते हैं, शत्रु होते हैं तथा कोर्ट कचहरी आदि, यानी जो जितना भी संघर्ष होता है इसका प्रमुख केंद्र यहीं से माना जाता है। यानी इनके जीवन में शत्रुओं की संख्या अधिक नजर आ रही मित्रों की अपेक्षा। इनसे जलन करने वाले भी लोग नजर आ रहे हैं। थोड़ा सा मन में भय किसी बात को लेकर, एक इनके हथेली में जो हथेली का यह क्षेत्र है, इस हथेली से ऐसा देखा जा रहा है कि इनके मन में कहीं ना कहीं एक भय, चिंता सा नज़र आता है। किसी बात को लेकर ये चिंतित रह सकते हैं, मन में एक डर सा बना रह सकता है जिसे इन्हें त्यागना होगा और अपने इष्ट पर भरोसा करते अपने स्वभाव को थोड़ा सा नम्र रखना होगा और अपने अहंकार से बचना होगा, क्योंकि यह जीवन में काफ़ी आगे तक जा सकते हैं अगर अपने नम्र स्वभाव को अपनाते हैं। और कठोरता को त्याग देना होगा और व्यक्ति की भावनाओं को समझना होगा, सिर्फ अपने आप को ही आगे नहीं रखना है। जी हाँ दोस्तों, इनके जीवन रेखा, आयु रेखा की बात करें, यह काफ़ी लंबी है, अच्छे जीवन के संकेत दे रही है। यहाँ से एक शाखा और निकल रही है। इस तरह की शाखा निकलती दर्शाती तो शुरुआती दौर में इन्हें काफ़ी संघर्ष करना पड़ा होगा या बचपन में थोड़ा सा संघर्ष रहता है, कष्टकारी अवस्था रहती है जीवन काल में और शुरुआत में स्वास्थ्य थोड़ा सा नाजुक रहा होगा इनका। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद अब बात करते हैं इनके हृदय रेखा की। इनकी जो हृदय रेखा इस तरह की दिखाई दे रही है, दो मुखी होकर एक शाखा सीधे इनके जीवन रेखा पर, आयु रेखा पर आकर जुड़ गई है। इस तरह की हृदय रेखा की कोई शाखा जीवन रेखा पर इस तरह से जुड़ जाती है तो दिखाती है इनका जो हृदय होता है यह दिखाता है कि यह सोच समझकर दिमाग से कार्य करने वाले होते हैं और इनका मस्तिष्क होता है वह तेज होता है, यानी इनका जो दिमाग होता है, हृदय होता है, ये थोड़ा सा अपना विचार अधिक इस्तेमाल करते हैं, यानी किसी बात को गहन अध्ययन करने पर विचार देते हैं, जोर देते हैं। लेकिन अगर इनके मस्तिष्क क्षमता की बात करें, यह जो रेखा होती है यह मस्तिष्क क्षमता की रेखा मानी जाती है जो इस तरह की दिखाई दे रही है। यह जो रेखा दर्शाती है, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इनके मस्तिष्क में थोड़ा सा तनाव रह सकता है। मस्तिष्क रेखा जो दिखाई दे रही है वैसे तो लंबी है और उत्तम नजर आ रही है, लेकिन बीच में यह टूटती हुई नजर आ रही, कमजोर सी नजर आ रही है। ऐसी मस्तिष्क रेखा जीवन में तनाव, थोड़ा सा मानसिक चिंताएं दे सकती है, डिप्रेशन दे सकती है जीवन काल में, यानी जीवन के मध्य काल में, या ऐसा समझ लीजिए कि बत्तीस वर्ष के बाद का समय थोड़ा सा तनाव स्थिति में आना पड़ सकता है। अगर यह धैर्य से काम लेते हैं, इष्ट की आराधना करते हैं, तो इन समस्याओं से बचे रह सकते हैं।
इसके साथ इनकी जो भाग रेखा है, यह रेखा इस तरह चंद्र पर्वत से निकल रही है और आकर इस तरह के संबंध बना रही है। जी हाँ दोस्तों, इस तरह की रेखा जब कभी यहाँ से कोई निकलती है और इस पर आकर रुक जाती है हृदय रेखा पर, इस स्थान पर जब कभी कोई रेखा निकल कर रुक जाए हृदय रेखा पर, तो यह दर्शाती है कि ऐसे जातकों को जल्दबाजी में निर्णय से परहेज करना चाहिए। अगर यह जल्दबाजी में कोई भी निर्णय करते हैं तो इन्हें पछतावा होता है जीवन काल में, और किसी बात को लेकर कभी ना कभी इन्हें जीवन काल में पछताना पड़ सकता है, चिंता रह सकती है और उससे तकलीफ होगी जो इन्हें कुछ थोड़ी सी ठोकर भी दे सकती है। इसके बाद अब बात करते हैं इनकी भाग रेखा के साथ स्वास्थ्य रेखा, बुद्ध रेखा आदि इस रेखा को कहते हैं। यह जो रेखा नजर आ रही है, यानी यह जो रेखा इनके हथेली में नजर आ रही है, इसे बुद्ध रेखा व स्वास्थ्य रेखा भी कहते हैं। यह रेखा काफ़ी उत्तम है और यहाँ पर त्रिकोण का निर्माण होता नजर आ रहा है। इस तरह का त्रिकोण यहाँ भी बन रहा है और यहाँ भी बन रहा है, यानी बंद कोठरी जैसा बनता डबल त्रिकोण नजर आ रहा है। इस तरह का त्रिकोण जब कभी किसी की हथेली में नजर आ जाए इस स्थान पर, यह स्थान जो होता है हथेली के मध्य का स्थान राहु का क्षेत्र कहा जाता है। इस स्थान पर इस तरह के बंद कोठरी, बंद क्षेत्र यानी त्रिभुज त्रिकोण बन जाना यह अपने आप में महत्वपूर्ण होता है। यह दर्शाता है कि इन्हें जीवन काल में जितनी ये मेहनत करते हैं, यानी इनके जीवन काल में अचानक से एक वक्त आएगा, एक समय आएगा जो ना अचानक से ही इन्हें लाभ मिलना शुरू हो जाएगा, त्रिकोणीय लाभ होगा। धन की बात करें तो धन काफ़ी उत्तम रहेगा जीवन काल में, धन की स्थिति उत्तम रहेगी, इनके कार्य भी बेहतर रहेंगे और यह अपने जीवन काल में करोड़ों की संपत्ति अर्जित कर सकते हैं, ऐसी पूर्ण संभावना बनी रहेगी इनके जीवन काल में। लेकिन इन्हें वाद विवाद से सावधान रहना होगा, नहीं तो इनके निजी जीवन में थोड़ा सा तनाव की स्थिति बढ़ सकती है। अगर यह सुकून चाहते हैं ज़िंदगी में, पैसा चाहते हैं, तो इन्हें थोड़ा सा धैर्य व इष्ट की आराधना करते हुए, खुद पर भरोसा रखते हुए इन्हें आगे बढ़ना चाहिए और किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए जीवन काल में, नहीं तो इन्हें ठोकर जरूर लगेगी अगर यह किसी का दिल दुखाते हैं, क्योंकि इनके हथेली में जो योग है इन्हें थोड़ा सा कठोर बना रहे हैं। वैसे तो इनका स्वभाव हिम्मती है और यह अपनी बात को रख सकते हैं, क्षमतावान होंगे और इसके साथ ही यह ऊर्जावान भी होंगे। लेकिन जल्दबाजी में या अपने आप को अगर कुछ समझते हैं या अपने आप पर ही कुछ अहंकार कर बैठते हैं तो इन्हें नुकसान का सामना भी करना पड़ सकता है, क्योंकि निजी लोग इन्हें धोखा दे सकते हैं, क्योंकि शत्रु इनके अधिक रहेंगे इनके स्वभाव की वजह से। अब बात करते हैं इस क्षेत्र को, यहाँ वैवाहिक जीवन का क्षेत्र देखा जाता है। वैसे तो इनकी हथेली में अगर वीडियो की बात करें, वीडियो में यहाँ पर साफ रेखा तो नहीं दिखाई दे रही, लेकिन एक रेखा यहाँ पर दिखाई दे रही है। वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा इन्हें मतभेद का सामना करना पड़ सकता है शुरुआती दौर में। इन्हें वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा संयम बना के रखना चाहिए। और बाकी जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन भी सुखी रहेगा। अगर ये व्यापार के क्षेत्र में जाते हैं, निजी कंसल्ट के क्षेत्र में जाते हैं, तो वह काफ़ी उत्तम लाभ कराएगा जीवन काल में। व्यापार की दृष्टि से भी काफ़ी उत्तम हथेली दिखाई दे रही है, यह व्यापार में काफ़ी कामयाब बनाती है। इसके बाद अब बात करते हैं इनके सूर्य पर्वत की। सूर्य पर्वत काफ़ी उभरा हुआ नजर आ रहा है। इस तरह का सूर्य पर्वत जीवन काल में अच्छे स्वास्थ्य, मान सम्मान व नाम फेम यानी नेम और फेम दोनों दिलाता है इस तरह का सूर्य। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद इनके शनि का क्षेत्र है। शनि इन्हें वकालत के क्षेत्र में कानून से संबंधित कार्य व कानून से संबंधित परेशानियां भी यहीं से देखे जाती हैं। शनि जो होता है न्याय का देवता होता है। शनि का संबंध न्याय से होता है, धर्म से होता है, यानी गुरु जो होता है वो धर्म से होता है और शनि को बल मिलता है अगर गुरु कहीं से भी शनि का सपोर्ट कर रहा हो तो ऐसा शनि दिखाई दे रहा है कि इन्हें जीवन काल में न्याय से संबंधित लाभ तो होगा ही होगा, लेकिन अगर यह जीवन काल में शनि की यानी जो न्याय पर भरोसा रखते हुए कार्य करते हैं या गलत कार्यों से परहेज करते हैं, दूसरे के लिए कार्य करते हैं, दूसरे को न्याय दिलाने के लिए कार्य करते हैं, तो इन्हें अधिक लाभ होगा। क्योंकि शनि जो होता है वह न्याय का देवता होता है, कभी अन्याय पसंद नहीं करता है और वह न्याय पर चलकर ही काफ़ी कामयाबी, काफ़ी सुख देता है। जो राहु होता है वह कर्म का देवता ही, उसे समझ लीजिए, शनि की तरह फल देने में सक्षम है। इस तरह का शनि और इस तरह का राहु, यहाँ पर इस राहु को और इस क्षेत्र को शनि का क्षेत्र कहते हैं। शनि और राहु यानी जो आप हो सकता है थोड़ी सी गलतियों से आप धन अर्जित कर लें शुरुआती दौर में, लेकिन वह जब लेकर जाता है तो बहुत तकलीफ देह स्थित पैदा कर सकता है। इसीलिए जीवन काल में संयम और धर्म पर भरोसा रखते हुए आगे बढ़ना चाहिए। इसके साथ यह जो क्षेत्र है गुरु का क्षेत्र होता है। गुरु धर्म का प्रतीक होता है, सुख का भी प्रतीक होता है, प्रॉपर्टी आदि भी देखी जाती हैं। अगर यहाँ पर बात करें गुरु की, गुरु की अवस्था भी उत्तम नजर आ रही है और इनका बैलेंस जो दिखाई दे रहा है यानी अनामिका उंगली और तर्जनी उंगली लगभग बराबर दिखाई दे रही है। यह दिखाता है कि ऐसी अवस्था में यह थोड़ा सा न्यायप्रिय होंगे और यह न्याय पर भरोसा भी करेंगे। जी हाँ दोस्तों, और यह जीवन में मिला जुला इन्हें फल प्राप्त होगा। यानी इनकी जो स्थिति वह संघर्ष करते हैं, मेहनत करते हैं, इन्हें किसी भी ग्रह से अगर बात करें तो सुख के लिहाज से काफ़ी उत्तम रहने वाला है और प्रॉपर्टी भी इन्हें मजबूत होगी, क्योंकि राहु प्रॉपर्टी सुख आदि, राहु सबसे उत्तम ग्रह माना जाता है। प्रॉपर्टी सुख आदि संपत्ति भी यहीं से देखा जाता है। निश्चित ही जीवन काल में सुख व संपत्ति के योग बने हुए हैं। एक से दो साल के आसपास से इन्हें लाभ के योग बनते नजर आ रहे हैं जो मिलना शुरू हो जाएंगे। लेकिन धैर्य और इसके साथ ईमानदारी के अपनाते रहें, यानी ईमानदारी के साथ कार्य करते रहना चाहिए। साथियों, मुझे उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, साथ ही कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।